So welcome all of you to watch Aspect Vision तो कैसे हमारे बिहार पारा मेडिकल दोजा 24 के सभी स्ट्वेंट तो finally आप लोग का खुसकबरी आ गया है वो दिन आ गया है, वो समय आ गया है जिसका आप इतना लंबे दिनों से बेसबरी से इंतजार कर रहे थे फाइनली बिहार पारा मेडिकल दोजा 24 का कॉंसलिंग नोटिस आ चुका है यानि कि DCEC, PM और PMM का कॉंसलिंग डेट आ चुका है जिस पल का आपको बेसबरी से इंतजार था फाइनली आपका इंतजार हुआ खतम तो आज मैं आपको complete जानकारी दूँगा regarding बिहार पारा मेडिकल दोजा 24 कॉंसलिंग एक बार सभी स्टोइंट से रिक्वेस्ट है जल्दी से एक बार इस वीडियो को लाइक कर दीजे सभी लोग अपने तरब से चैनल को मस से मस सबस्क्राइब कर ले और कमेंट बाक्स में जरूर बताएं बिहार के किस जिला से आप ये वीडियो देख रहे हैं एक बार जल्दी सभी बच्चे लाइक कर दीजे चलिए ठीक है चलते हैं हम लोग BCC Board के Official Website पे ये है हमारा BCC Board का Official Website और कल BCC का नोटिस आया था और आज पारा मेडिकल का कहिए कि खुसकबरी पे खुसकबरी आ रही है भाईया लग रहा है दिवाली से पहले ही बम फूट रहा है दिवाली से पहले ही बम पे बम फूटे जा रहा है खैर कोई बात नहीं सीज का student को बहुत ज़्यादा फाइदा हुआ at least नहीं तो अगर अभी नहीं आता बाभू notice तो literally मैं बता रहा हूं कि दिवाली से पहले फिर आपकी counseling संभव नहीं थी अगर अभी अगर आपका notice नहीं आया होता तो कोई बात नहीं notice आ गया वह बराबात है ठीक है और यह details पर जब click कीजेगा तो आपके सामने notification आ जाएगा और एक बात बाभू बिहार पारा medical का हमारा offline counseling होता है आप लोग एक काम कीजिए आप लोग whatsapp group में हमारे join है अगर नहीं join है तो जितना जल्दी जल्दी हो सके आप लोग सभी बच्चे हमारे whatsapp group में मस से मस join कर लीजिए description में आपको link मिलेगा इदम फटा फट आप लोग सभी बच्चे जितना ज्यादा ज्यादा हो सके आप लोग join कर लीजिए ताकि आपको सभी जानकारी सा समय मिलते रहे clear है यह बात ठीक है चलिए यह है हमारा notification अब देखें इस notification में ज्यादा कुछ देखने की हमें ज़रत नहीं है हमें जो देखना है जो सबसे mail है that is important dates ठीक है important date देखिए seat matrix का date दिया गया है 18 यानि आज ही आपका seat matrix आने वाला है हाला कि BCC के notification में भी कल seat matrix आने वाला था बट नहीं आया तो seat matrix से हमें कोई उतना फर्क नहीं परता है prospectus में आपका दिया हुआ है मिला जुला की उतना ही seat रहता है ठीक है अब बात आते हैं सबसे important हमारी counseling तिथी यानि की counseling date जो की है आपका 21 अक्टूबर से 26 अक्टूबर तक ठीक है एकीस दस दोजार चौविस से 26 दस दोजार चौविस यह है हमारा counseling date यानि कि आपकी counseling प्रिकरिया 21 तारिक से start हो रही है यह अच्छी बात है कि आपका notification आने के बाद आपका 2-3 दिनों का समय दिया गया है यह तो बिससी का कल notice आया आज से counseling start है ठीक है तो समय दिया गया है यानि कि आपको prepare होने के लिए अच्छा कासा समय दे दिया गया है आपकी counseling प्रिकरियाज start होगी 21 20 तारिक से कबसे 20 तारिक से आपकी counseling start होगी और अभी हम लोग बातचीत करेंगे हमारे offline counseling के बारे में हम लोग हर साल पटना में offline counseling कराते हैं और इसका result काफी परियाँ देखने को मिलता है student लोग बहुत सारे आते हैं सब guidance लेते हैं और सभी अच्छे-च्छे college जाते हैं तो अगर आपका rank अच्छा है तो आप लोग must से must हमारे offline counseling में आईएगा और अगर आपका rank खराब है तो भी must से must आईए कि counseling देखी बहुत सारे tricks and tips यूज करने परते हैं जिससे क्या होता है ज्यादा rank भी अगर आपका है तो आपको बहतरी इन college मिल जाए अब देखिए आप जाहिर सी बास समझे कि आप जितने बच्चे ही वीडियो देख रहे हैं क्या सबका rank सेम ही है क्या सबका rank एक ही आया है नहीं आया सबका rank different आया तो जब rank different आया है सभी का तो counseling process तो same नहीं हो सकता सभी student का ठीक यानि कि आप किसी का एक video माल लेते हैं उठाके आप उसे देख जो का rank के अनुसार choice filling करना बहुत ज़्यादा ज़री होता है साथी साथ आपके पास बहुत सारे choices options है like ZNM है, A&M है, D Pharma है, DMLT है वगर है वगर है lots of courses आपके पास available है तो उस courses को सही order में arrange करना सही order में के साथ साथ आपका जो rank है उस rank के अनुसार arrange करना ये बहुत important role play करत है इसलिए सभी student तयार रहे हमारा offline counseling 22 तरिक से start होगा बिहार paramedical का जिसका information इस video में हम थोड़ा से आप लोग को आगे दे देंगे फिलाल हम लोग important dates पर नज़र डाल देते हैं आपकी counseling 21 तरिक से start हो रही है और last date है आपका 26 तरिक यानि 21-10 से लेके 26 तक आपकी counseling प्रक्रि allotment आपका 30 तरिक को आएगा यानि दिवाली से पहले आप लोग अपना college जो है चले जाईएगा first round वाले बच्चे 30 तरिक को आपका allotment आएगा उसका admission जो होगा बाबु वो एक तरिक से लेके 6 तरिक तक होगा ठीक है एक तरिक से लेके 1 नमंबर से लेके 6 नमंबर तक admission प्रकरिया चलेगी वहीं पर मैं बात करूँ second round का date जो है आपका वो 13 तरिक को आपका allotment आएगा second round का ठीक है और इसका जो admission प्रोसेस होगा वो 14 से 19 तक चलेगा 14 से 19 तक चलेगा यानि आपकी counseling स्टार्ट हो रही है कबसे 20 तरिक से आपका counseling process स्टार्ट हो जाएगा तो ब पोर्टल खुलने का इंजार है जैसे पोर्टल ओपन होगा आपकी counseling प्रकरिया हो जाएगी स्टार्ट और सभी बच्चे हमारे WhatsApp ग्रूप में must से must आप लोग join करके रखिये सभी बच्चे WhatsApp ग्रूप में must से must join करके रखिये आप लोग ताकि आपको आगे चलके benefit इस चीज क मिलेगा ठीक है चलिए आप हम लोग थासा offline counseling के बारे में बता दते हैं आपको हमारी offline counseling इस बार हो रही है हमारे offline center पर जो कि हमारा offline center कहां पर है पटना में है बजार समीती में डिसका address है आपका aspect vision classes बजार समीती main gate बजार समीती पटना यही पर आपका offline counseling हमारा होने जा रहा है और offline counseling कराने के benefit है यह कि आपको सही guidance मिलेगा सही counseling मिलेगी तो आप जो है अच्छे government college जा सकते हो साथी साथ आपके government college मिलने के chances भी बर जाते हैं वहीं पर मैं बात को एक वा सभी बच्चे address को screenshot ले ले बाकि इसकी detail में जानकारी आपको 20 तरीको चनल पर मिल जाएगी जि चीजों का information आपको offline counseling के बारे में दे दूँगा फिलाल जो important चीजे वह मैं बताता हूं इसका date जो है 21 को देखे साम तक अपका portal open होगा तो 22 तारीक से लेके 26 तारीक तक हमारा center open रहेगा आप लोगों के लिए जिस बीच आप आ के अपना counseling करा सकते हैं और अगर आप लोग एक दिन जो है आपको काफी ज़्यादा benefit करने वाली है ठीक है वो आपको बाद में पता चलेगा कि वो एक दिन आपका कितना बड़ा role play किया है ठीक है तो 22 अक्टूबर से 26 अक्टूबर तक हमारा offline center आप लोगों के लिए open रहेगा जिसमें आपकी counseling प्रकरिया होगी एक number म मैं दे दे रहा हूँ ये number हमारा offline center का है इस number के आप लोग call करके जानकारी ले सकते हैं जिसको जानकाई लेना है बाकी अन्य जानकारी के लिए आप लोग हमारा WhatsApp group मस से मस जॉइन कर लीजे ताकि आपको सभी information एकदम सबसे पहले मिलते रहे ठीक है तो धन्यवाद best of luck बिह एक बाद जल्दी सभी बचे लाइक कर दी इस वीडियो को चैनल को मस से मस सब्सक्राइब कर ले और comment box में जरूर बताए कैसा लग आपको ये वीडियो धन्यवाद